ओम शांति। ब्रह्मा बाबा के अव्यक्त होने के दिवस की यादगार में हम सभी तपस्या कर रहे हैं। जरा विचार करें, एक मनुष्य, एक व्यापारी, एक भक्त ब्रह्मा बन जाए, ये कोई साधारण बात नहीं है, ये कोई कल्पना नहीं है, यही सत्य है कि उनके तन में निराकार ज्ञान के सागर सर्वशक्तिवान ने प्रवेश करके संपूर्ण ज्ञान की धारा बहाई, सभी को राजयोग सिखाया और जो कुछ उन्होंने सुना उसको अपने जीवन में साकार करते गए, महान बनते गए, आध्यात्म की साधनाएँ करते रहे और संसार से विमुख होते गए, उपराम हो गए। बहुत बड़ी चीज थी। संपूर्ण त्याग और समर्पित कर दिया, अपने लिए कुछ भी नहीं रखा, सब कुछ तेरा। ईश्वरीय आज्ञाओं पर चलने को अपना प्रमुख लक्ष्य बना लिया, क्योंकि साधनाएँ थी संपूर्ण बनने की। लक्ष्य था फरिश्ता बनकर विश्व का कल्याण करने का, इस कलयुगी संसार को सतयुगी संसार में बदलने का। एक बहुत बड़ी सेना तैयार कर दी। ये रूहानी सेना, ये शांति की सेना, ये पवित्र आत्माओं की सेना, जिसने अपनी गहन तपस्या करके संसार को आज तक भी बहुत कुछ दिया है। बाबा बहुत शक्तिशाली भी थे। आप सोच लें, जिन्होंने ऐसी शिव शक्ति सेना तैयार की हो, भले ही पीछे शिव बाबा की प्रेरणाएँ थी, उनकी शक्तियां काम कर रही थी, परंतु निमित्त तो वही थे। तो जिन्होंने ऐसे महान कार्य का बीड़ा उठाया हो, वो कितने दृढ़ संकल्पधारी होंगे। उनका निश्चय, परमात्मा के बल में संपूर्ण भरोसा, उसके कार्य के प्रति संपूर्ण डेडिकेशन, पवित्रता की गहनता और गहन तपस्या, ये सब कितनी ज़्यादा होंगी उनके जीवन में। शुरू से ही और तैंतीस वर्ष तक उन्होंने आत्माभिमानी होने की तपस्या की। ये शरीर नहीं हूँ, इसे अलग हूँ। ऐसे अनेक शरीर लिए हैं और छोड़े हैं। विश्वदर्शन चक्रधारी बन गए थे। उनके नयनों में बहुत श्रेष्ठ वाइब्रेशंस, सभी के लिए निर्मल स्नेह और शुभ भावनाएँ समाई हुई थी। सचमुच महानता के साक्षात अवतार थे वे। अहंकार को तो इस तरह जीवन से विदाई दे दी थी। मानो किसी भी जन्म में उनसे उनका कोई नाता न रहा हो, क्योंकि आध्यात्म के पथ पर चलने वाले भी बहुत सारे साधक क्रोध और अहम के वशीभूत रहते हैं, लेकिन बाबा ने अपने चित्त को संपूर्ण रूप से निर्मल कर लिया था। निरंतर साधनाओं में रहते थे। साधना कौन सी? परमात्म स्वरूप पर मन बुद्धि को स्थिर रखने की साधना, व्यर्थ को संपूर्ण रूप से समाप्त कर देने की साधना, पूर्णतया साक्षी भाव उपराम वृत्ति, निर्मल और निश्चल वाणी बनाने की साधना, ये सब बाबा ने बहुत ज़्यादा की अपने जीवन में। उनका 18 जनवरी का दिवस जो स्मृति दिवस के रूप में मनाया जाता है, जिस दिन उन्होंने शाम को लगभग नौ सवा नौ बजे देह का त्याग किया था, दिन को हम सभी योग तपस्या दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। सेलिब्रेशन का अर्थ है गहन तपस्या करते हैं। लाखों लाखों भाई बहनें मौन धारण करते हैं, योग युक्त रहते हैं, सारा दिन डीप साइलेंस में रहते हैं। ये वरदानी दिवस है। इस दिन हम बाबा से वरदान भी प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए उनके कदमों पर चलकर हम भी उन जैसे दिव्य फरिश्ता बने, ताकि परमात्म कार्य जो इस समय स्वयं भगवान कर रहे हैं उनके द्वारा किया, अब और अनेक आत्माओं के द्वारा कर रहे हैं, वो जल्दी संपन्न हो और इस धरा पर एक स्वर्णिम युग की शुरुआत हो। ओम शांति।